हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है onlystudy पर। आज हम पढ़ने वाले हैं Paramedical का जो previous year का क्वेश्चन हो रहा है 2016 का, उसमें क्या क्या हो गया। आपका physics खत्म हो गया, chemistry हो गया, मैथ हो गया और बायो हो गया। ठीक है, तो अब आज पढ़ने वाले हम हिंदी पढ़ेंगे। इसी वीडियो में हिंदी पढ़ेंगे, इंग्लिश पढ़ेंगे और जीके पढ़ेंगे। ठीक है, इसी वीडियो में आपको ये तीनों मिलेगा। तो चलिए, और यहाँ पर एक लड़का और कंफ्यूज हो सकता है यहाँ पर आप लोग कि क्वेश्चन तो नब्बे ठो ही पूछता है, लेकिन यहाँ क्वेश्चन नंबर देखिएगा तो यहाँ देखिए इक्कीस इक्यासी नंबर क्वेश्चन है, तो आपको दस गो हो जाएगा हिंदी, दस गो हो जाएगा इंग्लिश और दस गो हो जाएगा जीके। और इसके पहले अस्सी क्वेश्चन हो गया है, तो टोटल हो गया आपका कितना, एक सौ दस। क्वेश्चन पूछता है नब्बे ठो ही। तो इसमें प्रॉब्लम ये है कि बहुत सा लड़का आपका किए रहता है पी एम बी से, सॉरी पी सी बी, और एक होता है पी सी एम, इसको काट दीजिएगा पी सी एम, मतलब जो मैथ जहाँ रहता है वो कोई मैथ से रहता है, कोई बायो से रहता है, या फिर कोई ये दोनों रहता है। तो अब जिस तरह से जो भरा रहता है उस तरह से क्वेश्चन पेपर सेट होते हैं। तो मैथ भी होता है, तो इस सेट में वो भी दिया है, एक लाइन में ही दे दिया है सबको, तो इसीलिए नंबर इतना गया है। तो इसमें कंफ्यूज होने वाला बात नहीं है। तो चलिए शुरू करते हैं। हाँ, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना है, नए हैं तो चैनल को subscribe कर देना है। और चलिए पढ़िए। और पहले ही बता दिया था कि क्वेश्चन का आंसर टिक कर दिया गया है। चलिए इक्यासी नंबर क्या है, कपटी मित्र के लिए सही मुहावरा कौन सा है। तो आप बोलते हैं ना कि सांप आस्तीन का सांप है ये, मतलब कपटी मित्र है वो आस्तीन का सांप। चलिए ये सब मैं करा चुका हूँ हिंदी का, नहीं देखे हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा या आई बटन में मिल जाएगा। और इसके पहले का जो जितना भी वीडियो है आपका physics chemistry bio math का, उस सभी का वीडियो को आपको आई बटन में मिल जाएगा। और 2015 का जो previous year का क्वेश्चन है Paramedical का, वो लिंक उसका डिस्क्रिप्शन में है, नहीं देखें तो देख लीजिएगा। चलिए बेरासी नंबर पढ़िए। तो हो गया कपटी मित्र के लिए आस्तीन का सांप। अब आइए बेरासी नंबर, इंद्रियों को जीतने वालों के लिए क्या कहते हैं, जितेंद्रिय। ये मैं पक्का पढ़ा दिया हूँ, पूछा हुआ है, देख रहे हैं आप लोग। जितेंद्रिय कहते हैं इंद्रियों को जीतने वाला को। चलिए तिरासी नंबर क्या है, पवन का संधि करिए। अब पवन संधि विच्छेद पढ़े होंगे तो पढ़ कर पाइएगा। तो पवन का होता है पो प्लस अन, ऑप्शन नंबर सी आपको टिक तो मार दिया गया है, देख रहे हैं, लेकिन होता क्या है पो प्लस अन, पवन। ठीक है, चलिए चौरासी नंबर पढ़िए, उन्मूलन का विलोम क्या है? तो उन्मूलन का विलोम विपरीत शब्द वाला, तो वो है रोपण, ठीक है, रोपण, उन्मूलन का रोपण। चलिए पचासी, कालिंदी का पर्यायवाची क्या है? तो कालिंदी का पर्यायवाची है Yamuna, option number D Yamuna, ठीक है, कालिंदी का पर्यायवाची यमुना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़िए, छियासी नंबर देखिए क्या कह रहा है, शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। शुद्ध वर्तनी ये मतलब सही जो लिखा है तो इस तरह से लिखा जाता है, सही सही अस्प्रियता। यहाँ पर क्या क्या गलती किया है इसमें देख रहे हैं, प्र में आपको र दे दिया, इस तरह से न लिखा जाता है, इस तरह से न लिखा जाता है अस्प्रियता, ये भी गलत है, ये भी गलत है, मतलब चार नंबर सही है। इस तरह के क्वेश्चन एक आता है, ठीक है, जितने भी चैप्टर से आते हैं वो क्वेश्चन दे दिया गया, आप, आप स्ट्रॉन्ग कर लीजिएगा क्योंकि previous year है, तो इसे आधारित कर लीजिए कि हाँ इस चैप्टर से आ रहा है तो उस चैप्टर को देख लीजिए, तो उसे आप ना कंफर्म करिएगा। एग्जाम आपको पता ही है कि अगस्त में हो सकता है, ठीक है, कोरोना अगर ठीक रहा तो कंडीशन अब सिचुएशन निर्भर करेगा। चलिए हम अपना पढ़ाई करते हैं। सत्ताईस नंबर क्या है, कवि का स्त्री क्या होगा, स्त्रीलिंग, सॉरी, तो कवि का स्त्रीलिंग क्या होगा, कवित्री, ऑप्शन नंबर सी। इस तरह से लिखा गया कवित्री, बहुत देखिए किस तरह से लिखा है, गलती सब लिखा है, सही वाला ई है कवित्री। चलिए अट्ठासी नंबर, तरनी का पर्यायवाची शब्द है, तो तरनी का पर्यायवाची शब्द क्या है, तो वो है सूर्य। सूर्य का आप आदित्य बोलेंगे वो अभी हो जाएगा पर्यायवाची शब्द, या और चीज भी होता है, तो तारणी का भी होता है पर्यायवाची शब्द सूर्य, या सूर्य बोल सकते हैं, सूर्य का पर्यायवाची शब्द तारणी। तो कोई कंफ्यूजन नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं। दिए हुए शब्दों में भिन्न अर्थ वाला शब्द है कौन सा है, तो वो है भार्या, ऑप्शन नंबर सी भार्या है आपका दिए हुए शब्दों में भिन्न अर्थ वाला भार्या है। चलिए नब्बे नंबर पढ़िए। कान का कच्चा होने वा, होने का अर्थ है, कान का कच्चा होना मतलब सुनी बात पर विश्वास करना। सुनना होता है कि किसी के बात में भी ए, बहक गया, मानना होता है कि कान का कान सुने बात को ज़्यादा नहीं ध्यान दिया जाता है जब तक प्रत्यक्ष रूप से नहीं देखा जाता, तो वही वाला कान का कच्चा मतलब सुनी बात पर विश्वास तुरंत कर लेना। चलिए चलिए अब हम पढ़ेंगे, खत्म हो गया, अब पढ़ेंगे इंग्लिश। चलिए अब इंग्लिश शुरू से करने से पहले मैं कहूँ कि आप लोग शेयर कम कर रहे हैं मेरे ख्याल से, और व्यूअर भी कम आ रहा है, ऐसा क्यों? क्या मैं अच्छा से नहीं पढ़ा रहा हूँ? और मेरे चैनल को थोड़ा ग्रो कराइए तेज़ी से, क्योंकि आपको पता ही होगा कि 2014 का अब 2013 का भी मैं previous year का कराने वाला हूँ।
तो इसको भी लेकर थोड़ा शेयर करिए ज़्यादा से ज़्यादा। आपके पास जितना भी social media है और आप जितने भी बच्चे को जानते हैं जो तैयारी करता है Paramedical का, उसको पास शेयर करिए। और उसके साथ साथ आपके घर में जितने भी मोबाइल होगा उस सबसे कोशिश करिए subscribe कर दे इस channel को, ठीक है, क्योंकि थोड़ा सब्सक्राइबर भी बढ़ जाएगा। हालांकि वो subscribe करने से ज़्यादा फ़ायदा नहीं होगा मुझे, क्योंकि जब तक व्यूअर नहीं बढ़ेगा तब तक कोई फ़ायदा नहीं सब्सक्राइबर से। लेकिन सब्सक्राइबर जितना रहेगा, अब थोड़ा मैं चाहता हूँ कि मोनेटाइज हो जाए चैनल, तो इसीलिए मैं इतना कह रहा हूँ। तो मेरा भी बात पर थोड़ा ध्यान दीजिए। चलिए यानी इंग्लिश का शुरू करते हैं। इका-, इक्यानवे नंबर क्वेश्चन क्या है, फिल इन the blanks है आपका। तो क्या it dash since early morning, अब सिंस आ गया तो आपको पता ही होगा कि परफेक्ट में जाएगा, और परफेक्ट में क्या होगा, प्रेजेंट रहेगा तो हैज रहेगा और पास्ट रहेगा तो हैड रहेगा। लेकिन सिंस अर्ली मॉर्निंग है तो यहाँ से ऑप्शन कौन सा देखिए, ये वो नहीं हो सकता, ये भी नहीं हो सकता, और विल है भी नहीं हो सकता। ये छांटने वाला तरीका है, अगर कुछ नहीं बुझा रहा है तो सिंस आ गया या फोर आ गया तो वहाँ पर परफेक्ट में ही जाएगा। तो उस तरह से क्या होगा, has been running, option number C. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ये सब पढ़ा चुका हूँ मैं इंग्लिश का। मैं आपको बता दूं इंग्लिश का 1000 का सेशन चला रहा था, वो ख़त्म कर दिया हूँ। 9 गो सेट हो चुका है। कितना टेस्ट बोलिए, हम मैं वहाँ पर थंबनेल पर सेट लिखा हूँ, तो सेट 9 ठो सेट हो चुका है इंग्लिश का ही सिर्फ। तो वो सभी आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, नहीं देखे हैं तो देख लीजिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, playlist होगा Paramedical का, उसको खोलिएगा, उसमें मिलेगा ये सारे वीडियो, और उसके अलावा भी और सब्जेक्ट का है वो सब मिल जाएगा, तो उसे देखिए तब जाके आपको समझ में आएगा। ये सारा बता चुका हूँ मैं। चलिए 92 number, he jumped off the bus will it while, sorry while it. तो क्या होगा, यहाँ देखिए यह पास्ट में है और ये क्या है, पास्ट इंडिफिनिट है, तो इसके बाद वाला जो आएगा कंटिन्यूअस में आएगा, क्योंकि यहाँ पर the bus while से जुटा है, इसलिए it was moving, मतलब ही जम्प्ड the bus माने वह बस से कूदा, जैसे ही गाड़ी क्या हुआ मूव किया था, मतलब मुड़ा था, उसी समय वो गाड़ी से कूद गया, तो वाज जम्प्ड हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। चलिए 93 नंबर बताइए, बताइए क्या है, तो ठीक है। चलिए the match will start when the referee will come, माने जब रेफरी आएगा तो मैच चालू हो जाएगा, इसका हिंदी हुआ, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। और ऐसे भी यहाँ आप देख सकते हैं will start, the match will start, match start होगा कब, व्हेन, जब the referee will come, जब रेफरी आएंगे तो, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए आपका आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, चलिए चौरानवे नंबर पढ़िए। Choose the correct meaning of the following given idiom phrase है, तो ये आता है इस तरह का क्वेश्चन। तो देखिए ध्यान से, to be in a fix, ये क्या होगा? To be in a fix माने कोई भी चीज़ निश्चित है, तो उसके लिए क्या होगा? तो उसके लिए हो जाएगा to be in पर perplexity. Option number A answer हो जाएगा आपका। इसको याद कर जाइएगा, इस तरह से क्वेश्चन पूछता ही पूछता है आइडिया में फ्रेज। हालांकि मैं आइडिया में फ्रेज बहुत सारे करा चुका हूँ, तो उसे जाकर देखिए। अब कितने बार बोलूँ फिर भी आप लोग नहीं देखिएगा तो अब आप जानिए। चलिए पंचानवे number, none of the two brothers came to see my father. तो क्या यहाँ पर गलती किया है? यहाँ पर आप देख सकते हैं टू ब्रदर्स, यह क्या किया है, दो दो बार इसको प्लुरल, जब भी ऑफ है, अगर टू दिया है तो यहाँ पर टू ब्रदर होगा, ब्रदर्स नहीं होगा, ठीक है। प्लुरल नहीं बनाना है, जब निश्चित अंक दे दिया है तो प्लुरल बनाने की कोई आवश्यकता नहीं, टू ब्रदर्स ना करिए, टू ब्रदर करिए। ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा। चलिए छियानवे number, bread and butter is wholesome food. अब यहाँ पर होलसम में जो किया है ना, इसमें गलती है, इस तरह से वर्ड ही नहीं लिखाएगा होलसम, इसीलिए ऑप्शन नंबर सी आपका आंसर हो जाएगा। चलिए संतानवे नंबर बता दीजिए, I shall write to you when I shall reach Mumbai. तो यहाँ पर देख सकते हैं आप, शैल राइट you, वहाँ जो दिया था उसमें मेरे ख्याल से गलती था, जो दिया था ना फर्स्ट क्वेश्चन आपका क्या था, इसमें एरर ये है आपका सी। अब क्या है मैं बता रहा हूँ, देखिए अगर फर्स्ट सेंटेंस when के पहले वाला सेंटेंस प्रेजेंट में है तो इसके बाद वाला जो है वो प्रेजेंट इंडिफिनिट में आता है, सॉरी ये फ्यूचर में है तो ये व्हेन के बाद वाला जो है वो प्रेजेंट इंडिफिनिट में आता है। मतलब यहाँ पर I shall reach नहीं, I reach Mumbai हो जाएगा। और यहाँ पर एक क्वेश्चन दिया था आपको भरने का, कहाँ गया, हाँ यही है, will come referee वाला, इसमें मेरे ख्याल से गलत मारा गया है आंसर। यहाँ पर तिरानवे का आंसर हो जाएगा आपका ए, गलत मुझे लग रहा है। Will start यहाँ पर फ्यूचर में है तो वेन है, तो इसके बाद वाला जो होता है वो प्रेजेंट इन डिफिनिट में होगा, तो यहाँ होना चाहिए the referee come, सॉरी क्या होता है प्रेजेंट इंडेफिनिट का सब्जेक्ट प्लस वर्ब वन होता है और पास्ट में वर्ब टू होता है प्रेजेंट पास्ट इंडेफिनिट में, तो यहाँ पर कम होना चाहिए। तो थोड़ा सा मुझे आप भी कंफर्म करके बताइएगा कमेंट करके इस बारे में, इस क्वेश्चन में आंसर मुझे गलत टिक किया हुआ लग रहा है, तो आप भी थोड़ा रिसर्च करिए और मुझे कंफर्म करिए। मेरे ख्याल से ये आंसर नहीं होगा, सी होने चाहिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, अंठानवे नंबर क्या है, तो पढ़िए, choose the synonyms for the words from the suggested alternatives. अब आपको क्या बताना है, साइनो बताना है किसका, तो फिक्शन का आपको बताना है। फिक्शन का होता है साइनो बताना है, फिक्शन होता है, बोला ना जाता कि फिक्शन मूवी है, मतलब ये काल्पनिक मूवी है, यह इमे, इमेज्ड, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा फिक्शन आपका इमेज, इमेज सॉरी इमेजाइंड, मतलब बहुत ज़्यादा उसमें जादूगरी या इस टाइप का है, तो इसको याद कर लीजिएगा। साइन हो जाएगा फिक्शन का, इमेज्ड काल्पनिक कर रहा है ये भी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन निन्यानवे नंबर क्या कह रहा है, fill in the blanks, Kalidas is dash. देखिए जो भी अगर फेमस राइटर हैं तो आपका कालिदास फेमस राइटर है, आई शेक्सपियर्स ऑफ इंडिया, किसी से तुलना किया जाता है तो तुलना करते वक्त उनको डिफिनिट बना दिया जाता है, तो उसके पहले द लगाइए। और शेक्सपियर एक बहुत महान आदमी थे, एकलौता है, उनके जैसे तो कोई है नहीं, इसीलिए उनको डिफिनिट बनाइए, इसलिए द का प्रयोग करिएगा। यहाँ पर ए I N का प्रयोग नहीं होगा, द का प्रयोग होगा। चलिए सौ नंबर, सौ नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि चूज द अंटोनिम्स। अंटोनिम्स क्या है, ग्रेव, तो ग्रेव का क्या होगा अंटो उल्टा, तो ग्रेव का हो जाएगा ट्रिफल। इस सब का हिंदी में बता चुका हूँ, वीडियो सारे बता चुका हूँ, इसे रिलेटेड और भी इम्पोर्टेंट साइनो अंटो करा चुका हूँ, तो वो सब जाकर देखिए। तो आंसर हो जाएगा ये। आप मुझे कमेंट करके बताइएगा, इसका हिंदी मुझे बताना है आपको, इम्पोर्टेंट का बता दीजिएगा आप, महत्व है ये तो बत, ये लाइट को बता दीजिएगा आप लोग जानते होंगे प्रकाश, इसका हिंदी और इसका हिंदी दोनों का हिंदी बताइए। और साइने वाला में भी जो हिंदी था इस सब का भी हिंदी आपको लिख कर कमेंट करके मुझे बताइए। और ऑप्शन है इसको भी आप बताना चाहते हैं तो बता सकते हैं। और इसे बताने से कोई ऐसा कुछ नहीं होगा, लेकिन होगा क्या, उस समय जो टाइप करिएगा आंसर तो जो याद करिएगा या आपको याद नहीं है तो गूगल करके करिएगा, तो वो हमेशा के लिए आपको याद हो जाएगा, समझे। नॉर्मली अगर याद करिएगा तो दस दिन बाद भूल जाइएगा, लेकिन कमेंट करिएगा ना लिखकर, वो हमेशा खातिर याद हो जाता है। तो आइए देखते हैं सामान्य ज्ञान।
सामान्य ज्ञान में क्या है, इसका भी आंसर टिक कर दिया है, क्या किया जा सकता है। चलिए, निम्नलिखित में से वह व्यक्ति कौन है जिन्हें भारत का राष्ट्रपति बनने से पहले भारत रत्न का अवार्ड मिला था? तो वो थे डॉक्टर एस राधाकृष्णन। ये क्या थे? आपका प्रथम उपराष्ट्रपति थे एस राधाकृष्णन। और जब, जब वो थे तो उसको इनको मिल गया था आपका चौवन में, उन्नीस सौ चौवन में भारत रत्न किनको किनको मिला था? तो एस राधाकृष्णन को मिल गया था। आपका सी वी रमन है, साइंस के क्षेत्र में उन्हें मिला है ऑस्कर अवार्ड, सॉरी नोबेल पुरस्कार। ये आपका कौन है? C V Raman, C V Raman है, इनको मिला था। और एक आदमी और है उनको मिला था, वो ध्यान में नहीं आ रहा है मुझे, कमेंट करके बताइएगा आपको याद होगा तो। तो इनको मिला था। और ये जब बने थे आपका राष्ट्रपति सब तो बनना शुरू हुआ आपका पचास से, उस समय से ना शुरू हुआ। तो ये उपराष्ट्रपति थे, राष्ट्रपति कौन थे? तो वो थे अपना बिहार के डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, लेकिन उनको बाद में दिया गया भारत रत्न, इनको पहले दिया दे शुरुआत हुआ। ये सुन, ध्यान से सुनिए, उन्नीस सौ चौवन में भारत रत्न देने का शुरुआत हुआ और पहले ही शुरुआत हुआ तो तीन आदमी को मिला था, एक राधा कृष्णन हो गए, एक सी वी रमन, एक आदमी और है, मुझे ध्यान नहीं आ रहा है, कमेंट करके आप मुझे बताइएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। हाँ तो क्लियर हुआ ना, भारत रत्न देने का शुरुआत कब से हुआ? तो उन्नीस सौ चौवन से, कंफ्यूज मत होइएगा। चलिए एक सौ दो, वित्तीय आपात स्थिति घोषित की जा सकती है, तो वो की जा सकती है तीन सौ साठ के। अब तीन गो होता है आपात, एक होता है राष्ट्रपति शासन हो गया तीन सौ छप्पन के तहत, ये हो गया आपका वित्तीय आपात तीन सौ साठ, और एक और होता है राष्ट्रीय आपात, वो एक हुआ राष्ट्रपति शासन तीन सौ छप्पन, एक होता है तीन सौ बावन। तो मैं बता दिया। चलिए इसका, इसको बताइएगा तीन सौ बावन जो आर्टिकल है किस पर लागू किया जाता है, इसको बता दीजिए कमेंट करके। चलिए एक सौ तीन बताइए, निम्नलिखित में से अधिक जलन किससे पैदा होती है? तो वो भाप से होती है। तो भाप से क्यों होती है? तो क्योंकि भाप के अंदर जो है ना गुप्त ऊष्मा होता है। क्या होता है? गुप्त ऊष्मा उसके अंदर होता है, इसीलिए जो नॉर्मल जलेगा आगे से उसका जो जलन और भाप से जो जलेगा उसका जलन में ज़्यादा जलन भाप वाला से होगा, ठीक है ना, क्योंकि उसमें गुप्त ऊष्मा होता है। क्वेश्चन यह भी पूछ सकता है कि भाप में कौन सा ऊष्मा होता है, तो गुप्त ऊष्मा होता है। देख चलिए, ये तो आपको chemistry से भी रिलेटेड हो गया क्वेश्चन, लेकिन ये है किसमें, जीके से है। चलिए, पौधे के किस भाग से हल्दी प्राप्त किया जाता है, ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए ये क्वेश्चन का आंसर गलती मारा है। हल्दी जो है ना तना से प्राप्त किया जाता है, हल्दी तना से प्राप्त किया जाता है, मूल से नहीं, तना से। ऑप्शन नंबर बी आंसर होगा। चलिए एक सौ पाँच नंबर, तो जून सत्ताईस जून है तो मैं उस दिन कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो यही मनाया जाता है विश्व मधुमेह दिवस।
ठीक है, चलिए मुझे ये आप कमेंट करके बताइएगा कि पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है। ये क्वेश्चन बड़ी पूछता है, पृथ्वी दिवस, पृथ्वी दिवस किस तारीख को मनाया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, दिवस जितना भी होगा सारे याद करिएगा, एक दिवस पूछता ही पूछता है। चलिए आइए, क्या है, आकाश में नीला रंग प्रकट होने के साथ संबंधित प्रकाश की परिघटना क्या है। मतलब प्रकाश जो है नीला दिखाई देता है क्यों, तो वो प्रकीर्णन के कारण, क्योंकि क्या है कि नीला, नीला कलर का प्रकीर्णन क्षमता अधिक होता है, इसीलिए वो ऊपर ही प्रकीर्णित हो जाता है। तो हम यहाँ से देखते हैं तो वो नीला दिखाई देता है। हालांकि आप किसी दूसरे ग्रह से देखिएगा हमारे प्लेनेट पर तो वो कैसा दिखता है, एकदम काला दिखता है। ठीक है, ये नीला और ब्लू इस तरह से नहीं, सिर्फ काला दिखता है। लेकिन आकाश प्रकीर्णन के, प्रकीर्णन के कारण आकाश नीला दिखाई देता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, तो मुझे ये कमेंट करके बताइएगा आप कि आप कोई बुलबुला देखते हैं, जैसे कि सरफ है, सरफ को घोरते हैं तो बुलबुला उस पर आता है, तो बुलबुला जो कलर दिखाता है आपको, तीन चार कलर या सात कलर का होता है, तो वह किसके कारण वो कलर होता है, ये मुझे कमेंट करके बताइएगा। और यह भी बता दूं, इन चारों में से ही कोई ना कोई एक आंसर है ये वाला। तो आप इसे भी ट्रिक अब इतना बता दिए तो आप बता सकते हैं किसके कारण कोई कलर बुलबुला है तो वो क्यों रंगीन दिखता है, तो वो कमेंट करके मुझे बताइएगा। इन चारों में से एक आंसर है। चलिए सात नंबर, दिलवाड़ा का जैन मंदिर निम्नलिखित में से कहाँ पर स्थित है? तो वो है माउंट आबू पर्वत पर। Option number D, Mount Abu पर्वत पर है दिलवाड़ा का जैन मंदिर। चलिए एक सौ आठ नंबर, पीलिया किस अंग के संक्रमण के कारण होता है? तो वो होता है यकृत के संक्रमण के कारण। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, जाकिर हुसैन किस वाद्य यंत्र से संबंधित है? तो वो है तबला। जाकिर हुसैन तबला से संबंधित है। एक फेमस क्वेश्चन मैं पूछ रहा हूँ आपसे, आपके doctor A P J Abdul Kalam हैं, ए पी जे अब्दुल कलाम, वो कौन सा वाद्य यंत्र बजाते थे? ये अपना साइंटिस्ट जो मिसाइल मैन उन्हें कहा जाता है, वह कौन सा यंत्र बजाते थे? चलिए इसको बता देता हूँ क्योंकि आप लोगों को पता नहीं होगा। वो बजाते थे वीणा। ठीक है, उनका मूर्ति जो बना है हाल फिलहाल में, वो उनको इसी तरह दिखाया गया है, वीणा बजाते हुए ही उनको एक मूर्ति बनाया गया है ए पी जे अब्दुल कलाम को। वो साउथ में है, जिसका अनावरण जो है उद्घाटन मोदी जी किए हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, चलिए क्या है, सेट साइलेंट वैली स्थित है तो केरल में है, साइलेंट वैली केरल में है। एक होता है पेरियार, पेरियार घाटी जो है ना, तो पेरियार घाटी आपका केरल में ही है, रिलेटेड है इसीलिए बता दे रहा हूँ। पेरियार घाटी केरल में ही है। फूलों की घाटी अगर बोले, सिर्फ फूलों की घाटी, फूलों की घाटी, तो ये है आपके उत्तराखंड में। किधर? उत्तराखंड में है फूलों की घाटी, लेकिन पेरियार घाटी कहाँ है? केरल में है। चलिए चलिए एक और क्वेश्चन मैं पूछता हूँ, जो अकबर था वो कौन सा वाद्य यंत्र बजाता था, उसको बजाना कौन सा वाद्य यंत्र आता था अच्छा से, वो उसमें निपुण था बजाने में, ये कमेंट करके मुझे बताइएगा अकबर के बारे में। तो चलिए, अच्छा लगा तो लाइक करिएगा। पूरा हो गया आपका कितना, 2016 का प्रीवियस ईयर पूरा खत्म हो गया। नहीं देखे हैं तो इनके अलावा जो भी वीडियो है आपका फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, मैथ, ये सबको आप, आपको आई बटन में मिल जाएगा और 2015 वाला लिंक डिस्क्रिप्शन में है। अब इसके बाद हम शुरू करेंगे 2014 का। तो अच्छा लग रहा है तो, तो लाइक करिए, अपने दोस्तों से थोड़ा ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कराइए। आपके घर में जितना मोबाइल होगा सबसे सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को। मैं चाहता हूं कि तेज़ी से मेरा सब्सक्राइबर बढ़े, क्योंकि क्या होता है कि जब तेज़ी से ग्रो सब्सक्राइबर आने लगता है, सब्सक्राइब होने लगता है, तो यूट्यूब वाले भी ज़्यादा ध्यान देते हैं और मेरे चैनल को थोड़ा ज़्यादा वो स्क्रीन पर लाने की कोशिश करेंगे। तो आप लोग चाहिएगा तभी हो पाएगा, मैं कितना भी चिल्ला लूँ ऐसा हो नहीं पाएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, अच्छा लग मिलता है अगले वीडियो में। Thanks for watching my video, thank you.